स्वागत है दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल यूनिक इलेक्ट्रिक में। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं सिक्स एम्पियर का स्विच या सॉकेट पे कितना एम्पियर का लोड डाला जा सकता है। और लास्ट में दोस्तों हम ऐसे चार्ट भी बताएंगे जिसके माध्यम से आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितने वाट का उपकरण है तो उसे हमें कितने एम्पियर के स्विच या सॉकेट पे यूज करना चाहिए। तो चलिए दोस्त आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी होता है कि हमारे घर पर जो भी उपकरण है वह कितना वाट का है, या जो उपकरण हम यूज करने जा रहे हैं वह कितना वाट का है या कितना एम्पियर लेगा, ताकि आप सही स्विच बोर्ड में सही उपकरण का यूज कर सकें। इस वीडियो में हम आपको सिक्स एम्पियर के सॉकेट पर कितना एम्पियर का लोड डाल सकते हैं इस पावर फार्मूला के माध्यम से निकाल कर देखेंगे। यहाँ पर जो पावर का फार्मूला होता है दोस्तों वो होता है P equal to V I. P हो गया पावर जिसे हम किलो वाट में मेजर करते हैं या वाट में भी मेजर करते हैं, और दूसरा जो V होता है उसे हम वोल्टेज कहते हैं, और I हो गया करंट। यहाँ पर हमें सिक्स एम्पियर के सॉकेट के लिए जो भी लोड डालने वाले हैं या जो भी उपकरण है उसका हमें देखना है कि वह कितना वाट का है, और दूसरा वाट से हमें ये पता चलेगा कि वह कितना एम्पियर लेगा। तो यहाँ पर एम्पियर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, I equal to P upon V कर देंगे। आई से हमारा करंट हो गया और जितना वाट का होगा और जितना हमारा वोल्टेज आ रहा है उससे हम डिवाइड कर देंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि वह जो उपकरण है कितना एम्पियर लेगा। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं पावर का जो फार्मूला होता है वो P equal to V I हो गया। तो हमने क्या किया है कि हमें जो उपकरण है उसका निकालना है एम्पियर, तो एम्पियर बराबर हो गया P अपॉन V। तो P के जगह पे हमने हज़ार लिख दिया है क्योंकि हमारे पास जो उपकरण है हज़ार वाट का है। दूसरा जो वोल्टेज हो गया दो सौ तीस आ रहा है और जीरो पॉइंट आपको एट दिखाई दे रहा है, ये उसका पावर फैक्टर है। जो भी डिवाइस होता है उसका कुछ पावर फैक्टर रहता है, किसी का एक रहता है, किसी का 79 रहता है, किसी का 81 रहता है। जैसे कि आप मोटर देख सकते हैं या कोई भी इंडक्टिव लोड होता है उसका पावर फैक्टर 0.8 मेजर किया जाता है। और कुछ उपकरण ऐसे होते हैं जिसमें हीट प्रोड्यूस होता है उसे रेजिस्टिव लोड कहा जाता है और उसका पावर फैक्टर एक लेकर चला जाता है। तो हमने क्या किया है कि यहाँ पर 0.8 रखा है। तो अब हम क्या किए हैं कि 230 में 0.8 से हमने गुना किया, गुना करने के बाद फिर जब 1000 में हम भाग करेंगे तो पाँच दशमलव चार चार एम्पियर आ जाएगा। यानी अगर 1000 वाट का कोई उपकरण है तो वहाँ पर जो एम्पियर लेगा वह लगभग साढ़े पाँच एम्पियर लेगा। लेकिन हमारे यहाँ जो स्विच या सॉकेट लगा है वह सिक्स एम्पियर का है, तो इस पर हम डालने के लिए चला सकते हैं, लेकिन कुछ समय चलने के बाद जो स्विच या सॉकेट होगा वह गर्म होने लगेगा और एक्सट्रीमली गर्म होगा तो वह जल भी सकता है। इसे बचने के लिए हमें जो है सिक्स एम्पियर के ना यूज करके सोलह एम्पियर का यूज करना होगा। तो दोस्त अब हम वो चार्ट देख लेते हैं। वहीं पर दोस्त अगर आपका जो भी उपकरण है वह हज़ार वाट से ऊपर का है, जैसे कि 2000 वाट का है, 2000 वाट का अगर उपकरण होगा तो वह जो करंट कंज्यूम करेगा वह दस दशमलव आठ छः एम्पियर कंज्यूम करेगा। तो यहाँ पर आपको जो है 16 एम्पियर का स्विच या सॉकेट का इस्तेमाल करना होगा। और लास्ट वीडियो में हमने आपको बोला था, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आपके यहाँ एक वाट से लेकर के अगर 800 वाट तक का कोई भी उपकरण है तो उससे आप 6 एम्पियर के स्विच या सॉकेट पर यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगा, गर्म नहीं होगा ओवरलोड होने के कारण से। और 800 वाट से लेकर के 2 किलो वाट तक का है तो वहाँ पर आप 16 एम्पियर का यूज करेंगे तो सॉकेट या स्विच जो है वह गर्म नहीं होगा और काफ़ी समय तक चलेगा। तो दोस्त मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो से आपको कुछ जानकारी ज़रूर लगी होगी। वीडियो कहीं भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, जिससे हमेशा आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.